नमस्कार, मैं हूं आपके साथ Sachin mewar और आज हम चर्चा करने वाले हैं बायोग्राफी ऑफ नाना फडणवीस और महादजी सिंधिया के बारे में। तो ये मराठा साम्राज्य के दो ऐसे स्तंभ थे, महत्वपूर्ण स्तंभ थे, जो पेशवा नाते ना होते हुए भी इन्होंने मराठा साम्राज्य को एक बहुत महत्वपूर्ण योगदान जो है वो दिया था। अब पेशवा की तो जिम्मेदारी होती है क्योंकि वो संचालन करता है इसलिए, लेकिन ऐसा कोई आदमी काम करे जिसके पास ना कोई पद था ना कोई महत्वपूर्ण जिम्मेदारी थी, लेकिन फिर भी उसने बहुत महत्वपूर्ण काम किया, इसलिए इनको मराठा इतिहास में पढ़ा जाता है। ठीक है, तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। बाकी के उम्मीद है आपने पहले के लेक्चर देख लिए होंगे, उनको अच्छे से लिख लिया होगा। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। ये मराठा साम्राज्य का ध्वज हो गया। जैसे आप लोग आजकल देखते हो ना मंदिरों पे ऐसे मतलब, ऐसे ध्वज लगे होते हैं, भगवा ध्वज लगे होते हैं, तो बिल्कुल ऐसे ध्वज जो है वो मराठा साम्राज्य के हुआ करते थे। अब देखो हम इसमें थोड़ा सी चर्चा करते हैं मैप के बारे में। अक्सर करके आप लोगों को ये जो मैप है ये 17 से 18वीं शताब्दी के मध्य में मिलेगा। जब मिलेगा जब अंग्रेजों का क्या हो चुका था, उद्भव हो चुका था। ये जो बंगाल कोलकाता का एरिया है ये अंग्रेजों के अधीन था, ये हैदराबाद के निजाम के अधीन था, ठीक है। और ये जो नीचे का, जो कर्नाटक वाला हिस्सा था ये मैसूर के पास था, जो कि टीपू सुल्तान के अधीन था। बाकी का ये राजस्थान का राजपूताना क्षेत्र। अब देखिए ये जो मध्य का क्षेत्र था ये ब-, ड-, मराठा साम्राज्य के अधीन था, जिसमें से इतने से ज्यादा अधिक तो अकेला सिंधिया जो है वो देख रहा था यमुना नदी के आसपास का क्षेत्र जो है, इसमें, अ, ग्वालियर का क्षेत्र था। उसके बाद इधर का जो है वो नाना फडणवीस के अधीन था। वैसे था तो पूरा मराठा साम्राज्य, लेकिन भौगोलिक रूप से ये विभाजित था, जिसमें गायकवाड़ था, भोसले था, महादजी सिंधिया थे, नाना फडणवीस था, लेकिन पूरा साम्राज्य पेशवा के अधीन माना जाता था। क्या किया जाता था? माना जाता था। अब देखो आप ये देखिए, आप लोग कहोगे साहब ये कौन आ गया, तो ये हैं महादजी सिंधिया या महादजी शिंदे, जो कि थे ग्वालियर के शासक। आ, देखने में काफी ठीक लग रहे हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब महादजी सिंधिया के बारे में हम जानें, इनकी बायोग्राफी जानें, तो 1730 से लेके 12 फरवरी सत्रह सौ चौरानवे तक क्या रहते हैं, ये शासक रहते हैं। क्या रहते हैं? शासक रहते हैं। ठीक है, चलो थोड़ा सा जूम कर देता हूं मैं। अब देखो इनके पिताजी जो थे वो रानोजी राव शिंदे थे। याद रखना सिंधिया और शिंदे एक ही होते हैं, कहीं कंफ्यूजन हो जाओ, ठीक है। बालाजी विश्वनाथ के समय पर इनके पिताजी आते हैं, यानी कि जब बालाजी विश्वनाथ महाराष्ट्र के सॉरी मराठा साम्राज्य के पेशवा थे तो उस समय इनके पिताजी आए थे। इनके पिताजी की पत्नी थी जिसका नाम क्या था, चीमाबाई था।
अब देखो, इनके पिताजी की पाँच संतानें होती हैं, जिनमें एक जयप्पा थे, दूसरे दत्ताजी थे, तीसरे तुकोजी थे, चौथे माधजी थे और पांचवें ज्योतिबा थे। अच्छा, तो पाँच संतानें हुई थी इनके यहाँ, लेकिन इनमें से दो संतानें ही क्या थी, लीगल थी। अब आप लोग कहोगे सब लीगल का मतलब क्या है और क्या आकाश में से आई थी? नहीं, जयप्पा और दत्ताजी जो है ये उन इनकी वैध पत्नियों से उत्पन्न संतानें थी और बाकी के, अब आप कहोगे बाकी के तीन कहाँ से आ गए? तो देखो इनके पिताजी जो थे इन्होंने एक से अधिक क्या की थी, शादियाँ की थी। तो मराठा जो समाज था इन्होंने पूर्व की दो पत्नियों को ही क्या दी थी, मान्यता दी थी, बाकी की पत्नियों को नहीं दी। इसीलिए इनकी वैध संतानें जयप्पा और दत्ताजी माने जाते, तुकोजी, माधजी और ज्योतिबा जो है उनको नहीं माना जाता थे। तो इन्हीं के लेकिन सामाजिक स्वीकृति जो है वो नहीं मिली। होता है ना, बहुत सारे रिश्ते ऐसे होते जो समाज की नज़र में नहीं होते लेकिन वास्तव में होते हैं, ठीक है, वो समाज को दिखाई नहीं देते लेकिन वास्तव में होते हैं। और ऐसे रिश्तों की संख्या तुम्हें वैध रिश्तों से ज्यादा मिलेगी। चलो अब बात करते हैं राज्याभिषेक के बारे में। तो 18 जनवरी सत्रह सौ अड़सठ को क्या हो जाता है, इनका राज्याभिषेक हो जाता है। अब मैं एक चीज तुमको बता देता हूं कि सर राज्याभिषेक कैसे हो गया इनका। इनके भाई थे ना, पाँच तो भाई थे, ये चौथे नंबर के भाई थे, तो इनका राज्याभिषेक कैसे हो जाता है? तो मैं उसके लिए एक लाइन है यहाँ पे, पानीपत का जो युद्ध हुआ था तो इसमें इनके चारों भाई जो थे वो मारे गए थे। बैटल ऑफ पानीपत में जो कि अफगानों के साथ हुआ था, उसमें इनके जो तीन भाई और चार भाई थे वो मारे गए थे, ये अकेले बचे थे। अब कहोगे साहब अकेले कैसे बच गए? तो ये भाग के आ गए थे युद्ध से, ठीक है। <laughs> अकेले कैसे बच गए? ये युद्ध को हारता हुआ देख इन्होंने कहा था मरने से बेहतर है कि जान बचाई जाए। वो चाणक्य की एक लाइन है ना कि एक राजा को, एक जो राजा है उसमें शेर जैसी बहादुरी और लोमड़ी जैसी समझ होनी चाहिए, क्योंकि सिकंदर की वजह से चंद्रगुप्त भी भाग के आ गया था उसके शिविर से। तो बिल्कुल ऐसे माधजी भी होते हैं, वो भागकर आ जाते हैं और इनका एक पैर जो है वो क्या हो जाता है, बेकार हो जाता है, यानी कि, अ, खराब हो जाता है, घायल हो जाता है। चलिए उसके बाद ये अपने क्षेत्र में आते हैं, यहाँ इनका राज्याभिषेक होता है 18 जनवरी सत्रह सौ अड़सठ को। अब देखो ये अब अकेले बचे थे तो स्वाभाविक है सारे साम जो ग्वालियर का पूरा क्षेत्र है इसके अब कर्ता धर्ता बन गए आके ये। सत्रह सौ बहत्तर में इन्होंने सम्राट सालम को बिठाया। अब सालम को इन्होंने कैसे बैठा दिया, कहाँ बैठा दिया इनको? तो देखिए जो सालम थे ये सत्रहवें सम्राट थे दिल्ली सल, दिल्ली सब जो साम्राज्य था उसके। अच्छा और ये आलममीर द्वितीय के क्या होते हैं, बेटे होते हैं। तो कहोगे सर थोड़ा बताओ इसके बारे में कि इनको कहाँ बिठा दिया और इसका क्या रोल था इसमें महादजी सिंधिया का। तो देखिए, जो अब्दाली पानीपत का तीसरा युद्ध जीता था उसने दिल्ली पर बैठा रखा था शाहजहां तृतीय को। अच्छा, उसके बाद क्या होता है, महादजी सिंधिया मराठों की सेना लेकर जाते हैं, शाहजहां तृतीय को अपदस्थ करते हैं और उसकी जगह पर सम्राट शाह आलम को बिठा देते हैं। तो आप लोग कहोगे सर क्या अब्दाली ने इसको नहीं रोका था? अब्दाली जो है वो चला जाता है अफगानिस्तान में, क्योंकि अफगानिस्तान में विद्रोह हो गए थे, इसलिए मराठों ने शाह शाहजहां तृतीय को हटा दिया और उसकी जगह शाह आलम को बिठा दिया था। क्लियर हो गया? चलो बिल्कुल क्लियर हो गया। अब चलो कोई बात नहीं। अब होता क्या है, इन्होंने अपना सेना नायक जो है वो बनाया था डी वायन को, ठीक है। किसको बनाया था? डी वायन को बनाया था। आप लोग कहोगे साहब डी वायन तो कोई हिंदी का नाम तो है नहीं, ये तो कोई यूरोपीय नाम है। तो बिल्कुल हाँ, ये फ्रांसीसी था और इसे इसने अपना सेनापति बनाया था ताकि अंग्रेजों के विरुद्ध एक अच्छी सेना का गठन किया जा सके, ऐसी सेना बनाई जा सके जो पश्चिमी कल्चर से बुनी हो, जिसे बंदूक चलाना, अंग्रेजों का सामना करना आए, ठीक है। अगर आपको किसी को तैयार करना है तो आपको उसके जैसी ही युद्ध पद्धति सीखनी पड़ेगी, क्योंकि मराठे जो थे वो तो घोड़ों पर बैठकर तलवार लेकर भागते थे, सामने वालों के पास बंदूक होती थी, तो कैसे जीत जाओगे बताओ, नहीं जीतोगे ना। तो इसलिए डी वायन को क्या बनाया जाता है, सेनापति बनाया जाता है। तो याद रखना है आप लोगों को। चलिए अब देखो होता है, इसी सेना ने बड़गांव के युद्ध में अंग्रेजों को परास्त किया था। हमने लास्ट लेक्चर में जो बड़गांव का युद्ध है उसको समझा था। अब देखिए नारायण राव की हत्या कर दी जाती है, उसके बाद इन्होंने क्या किया, उत्तर भारत से दूर रहना पड़ा। अब नारायण राव की हत्या हो जाने के बाद इन्हें उत्तर भारत से दूर रहना पड़ा। मैंने पिछली बार बताया था कि किस प्रकार नाना फडणवीस और सिंधिया की संयुक्त सेना को होलकर ने परास्त कर दिया था। अच्छा, आप लोग कहोगे साहब हाँ बताया था। तो उसके बाद ये उत्तर भारत से दूर दक्षिण में चले जाते हैं। और जब सालबाई की संधि होती है, मैंने संधियां जो हैं वो डाली हुई हैं टेलीग्राम चैनल पे, वहां से आप उनको याद कर लेना ताकि आपको बार-बार समस्या का सामना ना करना पड़े, ठीक है। तो सालबाई की संधि होती है तो उसमें महादजी सिंधिया जो होते हैं ये मध्यस्थता करते हैं अंग्रेजों के और नाना फडणवीस के बीच में, लास्ट लेक्चर में बता दिया था। अब देखो सत्रह सौ बयासी में संधियां जब होती हैं उसके बाद सिंधिया जो होते हैं ये अपने विजय अभियानों की शुरुआत करते हैं और इन्होंने लाहौर के ऊपर आक्रमण किया था और लाहौर उस समय तैमूर शाह के अधीन था। तो तैमूर शाह तुर्रानी से युद्ध लड़ा, उसको पराजित किया और उससे सोमनाथ मंदिर के तीन चांदी के जो फाटक थे ना ये लेकर वापस आता है। ये बहुत महत्वपूर्ण लाइन है। तो आप लोग कहोगे सर तीन चांदी के फाटक तैमूर शाह के पास कैसे पहुंच गए? देखिए सिंधिया के समय लाहौर पर आक्रमण सुनियोजित आक्रमण होता है और ये जो आक्रमण था वो पंजाब के कुछ जो लड़ाके थे उन्होंने सिंधिया को आमंत्रण दिया था कि आओ और आक्रमण करो, मदद करो हमारी। सिंधिया उनके कहने पर जाते हैं। तो सोमनाथ मंदिर की जो लूट हुई थी उस लूट में ये लोग वहाँ के फाटकों को उखाड़ के ले गए थे बहुत पहले। तो वो फाटक जो हैं वो अभी भी लाहौर के क्षेत्रों में थे, वहाँ के मुगलों के अधीन थे, वहाँ के अफगानियों के अधीन थे। अब उनको करना क्या था इन फाटकों का? देखो वो फाटक इतने बड़े भी नहीं थे कि उनको किसी दुर्ग पर लगाया जा सके, और वो फाटक ऐसे भी नहीं थे कि उनको सर पे रख के कोई घूमता रहे कि देखो मेरे पास चांदी के फाटक हैं, ठीक है। और ना उनके पास ऐसी कोई पद्धति थी। अब देखो ऐसा थोड़ी है कि उनको मशीन में लगा के भाई इनके कुंडल बना लो, इनकी चूड़ी बना लो, इनके झुमके बना लो, भाई हमें तो अपनी अम्मा को देने घर जाके या अपनी पत्नी को देंगे, देख तेरे लिए मैं क्या लेके आया हूँ, ठीक है। वो चांदी की कठोर धातु से निर्मित थे, तो वो उनके भी कोई काम के नहीं थे। लेकिन उन्होंने क्या है, जैसे एक बच्चा होता है ना, वो बहुत सारी चीज़ें इकट्ठा कर लेता है, उसका बैग देखना आप लोग, उसमें टूटी फूटी पुराने पेन पेंसिल किताबें सब इकट्ठा करके रखते हैं। तो बिल्कुल ऐसे ही अब इस युद्ध के आक्रमण में सिंधिया को वो गेट हाथ पड़ जाते हैं और वो उन्हें क्या है वापस लेकर आ जाते हैं। क्या करते हैं, वापस लेकर आ जाते हैं। अब जब वो उनको वापस लेकर आते हैं तो वो सोमनाथ आते हैं। अब देखा कि सोमनाथ के जो मंदिर थे वहां तो उन्होंने वापस से नए गेट लगवा लिए, क्योंकि पैसे की कमी तो थी नहीं। भाई जो भक्त होते हैं उनके पास पैसे की कमी थोड़ी होती है, जब दान देते हैं मंदिर में तो कोई लोग देखते थोड़ी हैं कि आपको कितना पैसा देना है। तो सोमनाथ के मंदिरों पर तो चढ़ गए। अब सिंधिया ने देखा चलो सोमनाथ के मंदिर पर चढ़ गए तो कोई बात नहीं। फिर ये इनको जो महाकालेश्वर का मंदिर होता है, एक गेट तो महाकालेश्वर, महाकालेश्वर के मंदिर होता है, दूसरा गेट ज्योतिर्लिंग का मंदिर होता है और तीसरा गेट गोपाल मंदिर उज्जैन होता है। इनके तीनों मंदिर एमपी में हैं। तो इन मंदिरों पर इन गेटों को चढ़ा दिया जाता है, ठीक है। थोड़ी नॉलेज के लिए याद रखनी है, थोड़ी सी कहानी के रूप में। चलिए, ये चीजें तुमको अक्सर किताबों में देखने को नहीं मिलेंगी। चलो आगे चलें। बिल्कुल, उसके बाद ये आक्रमण सफल हो जाता है। उसके बाद सत्रह सौ सतासी में इन्होंने राजपूतों पर आक्रमण किया, लेकिन सफलता नहीं मिली। तुंगा का युद्ध होता है 18 जुलाई उन्नीस सौ सतासी में, इसमें सिंधिया की पराजय होती है। तो आप लोग कहोगे सर थोड़ा सा बताओ ना इसके बारे में, क्या था ये? आप लोगों ने जयपुर के संदर्भ में पढ़ा ही होगा, ठीक है। क्या पढ़ा होगा आप लोगों ने? जयपुर के संदर्भ में पढ़ा ही होगा। ईसरी सिंह के समय पर ये जो है आक्रमण होता है और इसमें प्रॉमिस जो है वो किया हुआ था जयपुर के लोगों के द्वारा, ईसरी सिंह के द्वारा प्रॉमिस किया था कि हम तुमको सपोर्ट करने के संदर्भ में, क्योंकि आप लोगों ने जब फर्स्ट ईयर में पढ़ा था history of Rajasthan के अंदर मराठों का आक्रमण, उसके वीडियो अभी भी पड़े हुए हैं, तो उसमें मैंने बताया था प्रताप सिंह और ईश्वरी सिंह के मध्य संघर्ष था। तो उसमें मराठों ने सबसे पहले जो सपोर्ट है वो ईश्वरी सिंह का लिया था। ईश्वरी सिंह पैसा देने में असमर्थ होता है तो ईश्वरी सिंह आत्महत्या कर लेता है। उसके बाद प्रताप सिंह शासक बनता है तो प्रताप सिंह से ये लोग पैसा मांगने पहुँच जाते हैं। प्रताप सिंह के पास पैसे थे नहीं, क्योंकि पैसे होते तो ईश्वरी सिंह ही दे देता। तो प्रताप सिंह ने क्या किया था, मराठों को बुलावे में रखकर इनके ऊपर आसमिक आक्रमण किया था। उसमें इनकी क्या होती है, पराजय होती है, जिसमें लगभग हजारों जो मराठे सैनिक है वो मारे गए थे। इनको एक बोलते हैं परकोटे के अंदर बंद करके मारा गया था, ठीक है। और बाद में एक युद्ध हुआ था इनके मध्य में, कौन सा, तुंगा का युद्ध, 18 जुलाई सत्यासी में। तो इस युद्ध में भी इनकी क्या हुई थी, पराजय हुई थी, ठीक है। सत्रह सौ सत्यासी याद रखना है, कहीं उन्नीस सत्यासी कर दो। चलो, क्योंकि तुम्हारी कॉपियां बाद में जो नेक्स्ट बच्चे आएंगे वो भी इस्तेमाल करेंगे ना। चलिए, आने वाली पीढ़ियां भी याद करेंगे। चलो अब देखो होता क्या है, 20 जून 1790 को पाटन के युद्ध में, पाटन कहाँ पड़ता है, गुजरात में, पाटन के युद्ध में सिंधिया जीतते हैं। और उसके बाद 10 सितंबर 1790 को मेड़ता नागौर का युद्ध होता है। इस देखो उसमें जोधपुर की सेना पराजित होती है, ठीक है। और इस बार जो ये युद्ध होता है मेड़ता का, इसमें भी दोबारा पराजय होती है और 60 लाख रुपए और सांबर और अजमेर का क्षेत्र जो होता है वो देना पड़ता है राजस्थान के राजपूत शासकों को। उसके बाद में फिर जयपुर की सेना भी क्या होती है, पराजित होती है और सत्रह सौ इक्यानवे में जयपुर के साथ संधि हो जाती है, जिसमें 17 लाख रुपए जयपुर को भी देने पड़ते हैं, ठीक है। तो ये दो लाइनें याद रखनी है, एक जयपुर एक जोधपुर। चलो अब देखिए आगे क्या होता है। सत्रह सौ अट्ठासी में इस्माइल बेग के सहयोग से गुलाब <coughs> गुलाब कादिरो, आहा नया नाम आ गया तो आप लोग कहोगे साहब गुलाब कादरो कौन आ गया बे। गुलाब कादरो ने शाह आलम सेकंड को अंधा करवा दिया। आप लोग कहोगे सर शाह आलम सेकंड तो दिल्ली का शासक था, बिल्कुल था। अब आप लोग कहोगे साहब यहाँ अगर मैं क्लास में होता तो मुझे यहाँ रोक देते और कहते साहब पहले तो ये बताओ ये इस्लाम बेग कौन था, और फिर ये कहते कि साहब ये बताओ ये गुलाम कादरी कौन था। निश्चित कहते मुझे मालूम है, चलो बताते हैं इसके बारे में। देखो इस्लाम बेग जो था ये नेता था, किसका नेता था? हम्म, अरे अरे रुको एक मिनट, कौन होते हैं, कौन से मुस्लिम बोलते हैं उनको जो म्यांमार से आए थे भारत में? अरे क्या हो गया, अरे नाम याद आ जा भाई, और कौन से नाम था म्यांमार से, जो मुझे पता है तुम लोगों को किसी को तो याद होगा, मुझे भी याद है। आ, कौन से मुसलमान आए थे म्यांमार से भारत में जो शरणार्थियों के रूप में रहे थे? हम्म, अरे सच्ची में भूल गया, आ, कौन से थे, हाँ रोहिल्ला मुसलमान, अरे अब याद आया है, चलो हाँ रोहिल्ला मुसलमान जो थे उनके नेता थे इस्लाम, इस्लाम बेग, ठीक है। रोहिल्ला मुसलमानों के क्या थे, नेता थे इस्लाम बेग, ठीक है। अब देखो हम बात करते हैं गुलाब कादरो की। देखो गुलाब कादरो जो थे ये थे गुलाम। कौन थे? गुलाम थे। आप लोग कहोगे साहब गुलाम थे मतलब समझ में नहीं आया। जब सिंधिया ने इस्लाम शाह को दिल्ली पर बैठाया था उस समय गुलाम कादरो को सिंधिया ने अरेस्ट किया था, बहुत छोटे थे ये। उसके बाद ये इस्लाम शाह की सेवा में चले जाते हैं और इस्लाम शाह की सेवा में ये विभिन्न पदों पर काम करते हैं, ठीक है, विभिन्न पदों पर काम करते हैं, जिसमें काजी का पद था, वेरियस पद थे, लेखा जोखा का पद था, तो का पद था। तो ये इन कामों, काम किया करते थे। उसके बाद धीरे धीरे इनकी प्रतिष्ठा जो है वो बढ़ने लग गई, लेकिन मन ही मन जो गुलाब कादरो थे ये नफरत करते थे सिंधिया थे, क्योंकि इन्होंने इनके पिताजियों को क्या किया था, परास्त किया था और इनको गुलाम बना के शाह आलम द्वितीय को सौंप दिया था। लेकिन ये यहाँ पर काम कर रहे थे। लेकिन जैसे ही सिंधिया जो है वो मराठा साम्राज्य में व्यस्त हो जाते हैं और इनकी अंग्रेजों के हाथों पराजय हो जाती है, उसके बाद गुलाब कादरो ने क्या किया, मौका देखा और मौका देखने के बाद क्या किया, शाह आलम सेकंड को अंधा कर दिया। उन्होंने कहा कि इसको अंधा कर देते हैं, उसके बाद मैं ही बचूंगा और कौन बचेगा। और उसके बाद ढाई महीने तक क्या करता है ये गुलाब कादरो, शासक करता है दिल्ली पर, ठीक है। आप लोग कहोगे सब नाम तो सुना नहीं कभी हमने दिल्ली के शासकों में गुलाब कादरो को आज तक हमने, और सबका सुना है। तो ये अप्रत्यक्ष रूप से शासन करते हैं, यानी कि इन्होंने जो शाह आलम है इसको मारा नहीं था, केवल अंधा किया था। शासन किसने चलाया था? गुलाब कादरो ने चलाया था। ये बात आपको अपने जहन में बैठा लेनी है। चलो तो फिर आप लोग कहोगे सर ढाई महीने ही शासन क्यों किया? ढाई महीने इसलिए शासन किया कि फिर इधर क्या होता है, सिंधिया को मालूम चलता है। सिंधिया वापस कहाँ आता है? दिल्ली आता है। और जब ये सिंधिया दिल्ली आता है तो गुलाब कादरो को परास्त कर देता है, ठीक है। गुलाब कादरो क्या करता है, वापस दिल्ली जाता है। दिल्ली के, अब देखो इस गुलाब कादरो ने क्या किया था, पीछे से 21 राजकुमार और 22 राजकुमारियों की हत्या की थी। यानी कि जो इनके परिवार के जितने भी बच्चे थे ना, इनके चाचा ताऊ के जो भी राजा बनने योग्य बच्चे थे उन सबको मार डाला, ठीक है। पापा की परियों को भी मार डाला और पापा के जो लाडले थे उनको भी मार डाला, यानी कि कोई वंश में छोड़ा ही नहीं, ठीक है। आप लोगों को अश्वत्थामा वाली कहानी याद आ जाएगी ना, उसने पांडवों के सारे बच्चे मार डाले, तो ऐसे ही गुलाब कादरो ने इनके सारे बच्चों की क्या कर दी थी, हत्या कर दी थी। चलो देखो इतिहास है, कुछ भी कर सकते हैं लोग, लोगों का क्या है। चलो।
अब होता क्या है, वापस से सिंधिया जाते हैं और गुलाब कादरो क्या करता है, भागता है। गुलाब कादरो सोचता है कि सिंधिया तो मुझे छोड़ेगा नहीं, इसलिए ये भागते समय क्या करता है, बहुत सारा पैसा लेकर भागता है बग्गी में, ठीक है। बग्गी यानी कि जो घोड़े वाले होते हैं ना, तो घोड़े वाले बग्गी थी, उसमें बहुत सारा सोना चांदी इसने भरा। अब देखो इस एक बीच में एक टर्निंग पॉइंट आता है कि यहाँ पर शाह आलम सेकंड के ही परिवार की कोई महिला थी जो कि गुलाब कादरो को सपोर्ट कर रही थी अंदर से, ठीक है, यानी कि उससे कहीं ना कहीं क्या करती थी, प्रेम करती थी। उसने क्या कहा, उसने कहा कि देखो पैसे को महल में रखना ठीक नहीं है, इसको क्या करते हैं बाहर गाड़ देते हैं, जब भागने का मौका आएगा तो तुम मुझे बता देना। उसने कहा ठीक है। तो उसे अब देखो जो महिला थी वो तो सोचती थी कि बिल्कुल हाँ सच्चा प्यार होगा बिल्कुल, और गुलाब कादरो ने क्या कहा, जितना भी महल का जो पैसा था वो इससे क्या किया, बाहर गड़वा लिया, बाहर एक निश्चित मैदान में रखवा लिया, ठीक है। लेकिन जब गुलाब कादरो को भागने का मौका आया, ढाई साल तक शासन किया। अब जब गुलाब कादरो को भागने का मौका मौका आया तो इसने वो जो सारा पैसा रखा हुआ था वो सारा पैसा क्या किया, अपनी गाड़ी में रखा और ये क्या होता है, भाग जाता है, ठीक है। और वो जो आ, क्या कहते हैं, सालम द्वितीय के परिवार की जो महिला थी उसका नाम स्पष्ट नहीं है, वो बेचारी रह जाती है। वो तो बहुत सपने देख रही थी कि एक नया साम्राज्य बनाएंगे और पता नहीं क्या क्या करेंगे। तो उसके बाद क्या होता है, ये भाग जाता है। लेकिन गुलाब कादरो जब भागता है तो रात में ये भागता है, इसका जो घोड़ा होता है उसका टकराव एक चट्टान से हो जाता है, उसका जो पहिया होता है वो एक चट्टान पर चढ़ जाता है और उसका जो सारा पैसा है वो जो सोना चांदी उसमें भरा हुआ था वो फैल जाता है, गिर जाता है और जो बग्गी थी वो टूट जाती है। उसके बाद ये कुछ आधा पर्दा भरता है अपने झोले पटोरों में और फिर ये क्या करता है, एक पास के ही कस्बा होता है वहां पहुंच जाता है। अब वहां ये पहुंच जाता है तो वहां एक ब्राह्मण के घर में जाता है ये, ठीक है। अब ब्राह्मण को कहता है कि मुझे शरण चाहिए, ठीक है। ब्राह्मण कहता है हाँ बिल्कुल आओ, स्वागत है तुम्हारा। लेकिन जब ये ब्राह्मण के घर जाता है तो ब्राह्मण कहता है इतना सारा सोना चांदी कहाँ से लेके आया भाई। अब ये कहता है कि चुप रहे, तुझे कितना चाहिए तू ले ले। अब उसने कहा कि ये कोई नॉर्मल इंसान तो हो नहीं सकता, इतना सारा सोना चांदी लेके आया है। अब उस सोने चांदी का जो ये भर के ले गया था उसमें बहुत सारे मुकुट थे, बहुत सारे कुंडल थे सोने के। तो उसने पहचान लिया कि ये तो राजा के चोरी करके लाया, चोर है साला ये तो, ठीक है। अब उसने क्या किया, उसकी सूचना जो मराठा सैनिक थे उनको दे दी रात को कि एक चोर आया है। अब मराठा सेना तो इसको ढूंढ रही थी।
अब मराठा सेना को जैसे ये घर में दिखा, ये बैठा हुआ था अंदर खाना वाना खा के, बेचारा अगर अगली रणनीति बना रहा था सुबह चार बजे कहाँ भागना है। तो मराठा सैनिक ने क्या किया, इसको पकड़ लिया और पकड़ के इसको ले जाते हैं अपने साथ में और वापस से शासक बना दिया जाता है शाह आलम द्वितीय को। अब शाह आलम द्वितीय को शासक बना दिया गया। शाह आलम द्वितीय ने सिंधिया का धन्यवाद किया, भाई ठीक है मुझे बचा लिया, लेकिन ये बताओ वो नालायक है कहाँ पे गुलाब कादरो? उन्होंने कहा साहब हमने उसको पकड़ रखा है, कैद में कर रखा है हमारी। उन्होंने कहा नहीं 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 नहीं, तुमने उसको कैद में नहीं पकड़ना, तुम्हें उसकी आंखें निकलवानी है, क्योंकि उसने मेरी आंख मुझे अंधा करवा दिया। तो टिट फॉर टेट, जैसे को तैसा गुलाब कादरो की आंखें निकलवा लो और उसके दोनों कान भी काट लो, ठीक है। अब सिंधिया ने कहा कि क्या कर सकते हैं हम, तो गुलाब कादरो की दोनों आंखें जो होती हैं वो निकलवा ली जाती हैं। मुझे नहीं पता कैसे लोग निकलवा लेते थे। आ, कई बार मैं इनको बहुत डीपली पढ़ता हूँ तो कई बार तो मुझे खड़ा होके जाना पड़ता है, ठीक है। <laughs> एक दो बार घूम के आता हूँ, फिर वापस बैठता हूँ, फिर पढ़ता हूँ, ठीक है। अब गुलाब कादरो की दोनों आंखें जो होती हैं वो निकलवा ली जाती हैं और दोनों कान काट लिए जाते हैं। लेकिन फिर भी गुलाब कादरो जीवित था, मरता नहीं आंखें निकलवाने से। मुझे नहीं पता दर्द कितना रहता होगा, ठीक है। अब उसके बाद क्या होता है, आ, कुछ महीने के बाद शाह आलम द्वितीय कहता है क्या हालत है उसकी आ, गुलाब कादरो की, तो कहते हैं साहब ठीक है जी रहा है। उसने कहा ऐसा करो उसके हाथ और पैर वो भी काट के लाओ। अरे तो सिंधिया कहता है ठीक है। अब गुलाब कादरो के बाद में दोनों हाथ और दोनों पैर काट दिए जाते हैं। उसके बाद इसकी दर्द से मृत्यु हो जाती है। आ, फिर शाह आलम द्वितीय को कहते हैं कि भाई बताओ क्या करना है उसका, तो कहते हैं ऐसा करो आ, उसे एक पेड़ पर टांग दो। और बहुत ही दर्दनाक मौत जो होती है वो होती है। आ, मैं सोच भी नहीं सकता कितना कुछ हुआ होगा, ठीक है। आ, आप लोग सोचो एक नाखून को आपको आपका जो नाखून होता है ना उसको प्लास से खींच के निकाल दें तो कितना दर्द होगा, ठीक है। चलो अब ज़्यादा नहीं जाते हैं डीपली, चलो आगे बढ़ते हैं। तो इस प्रकार से जो होता है शासक बना दिया जाता है, ठीक है। ये पेज गलत ऐड हो गया क्या इसमें? हम्म चलो।
चलिए अब देखो आगे बात करते हैं, जो नाना फडणवीस है ना, ये सिंधिया से जलता था। मैंने तुमको एक थ्योरी बताई थी लास्ट टॉपिक में कि जो समान व्यक्तित्व वाले इंसान होते हैं उनकी कभी नहीं बनती, ठीक है। तो बिल्कुल अब ये नाना फडणवीस इससे जलता था, तो इसलिए क्या किया इसने राजनीतिक रूप से इसको कमजोर करने का प्रयास किया। इसके किसी भी बात को ये नहीं मानता था, ना ही इसकी किसी सैनिक अभियान में संधि करता था। सिंधिया जो बात कहता था उसके हमेशा नाना फडणवीस विरोध में चलता था, ठीक है। जब सिंधिया ने कहा था कि हमें हैदर अली से संधि नहीं करनी चाहिए, तो हैदर अली से संधि की। जब सिंधिया ने कहा कि हमें टीपू सुल्तान की मदद करनी चाहिए, तो नाना फडणवीस ने टीपू सुल्तान की मदद नहीं की, अंग्रेजों की मदद की। तो ये इससे क्या करता था, जलता था। नाना और सिंधिया के मध्य लगातार जो मतभेद है वो चलते रहे। इससे क्या हुआ, ये दोनों के बीच में मतभेदों की वजह से दोनों अलग रहे। दूसरी तरफ सिंधिया और होलकर का संघर्ष जो है वो भी चलता रहा, क्योंकि इस होलकर और सिंधिया में आपसी सामंजस्य था नहीं, क्योंकि होलकर के भाई की हत्या जो है इन लोगों ने कर दी थी। इसलिए एक युद्ध भी होता है इनके मध्य में सत्रह सौ तिरानवे में लाखेरी का युद्ध होता है, जिसमें होलकर क्या होता है, परास्त होता है, ठीक है। उसके बाद ये शारीरिक रूप से कमजोर पड़ जाता है और जून सत्रह सौ तिरानवे को बीमार पड़ जाता है और बारह फरवरी सत्रह सौ चौरानवे को इसकी क्या हो जाती है, मृत्यु हो जाती है, ठीक है। इस प्रकार सिंधिया की जो जर्नी है वो क्या हो जाती है, समाप्त हो जाती है। और उसके बाद जर्नी स्टार्ट होती है नाना फडणवीस की, ठीक है। चलिए, तो नाना फडणवीस को हम अगले लेक्चर में समझेंगे, अगले अ, अ, जो लेक्चर होगा उसमें समझेंगे। तो मैंने आपको सिंधिया साहब के बारे में बताया है, आपको अच्छे से याद रखना है, अच्छे से ध्यान रखना है कि सिंधिया क्या थे, कहाँ के शासक थे, कैसी जर्नी रही, कौन-कौन से युद्ध लड़े, क्या स्टोरी रही, क्या कहानी रही। उम्मीद है आपको ये लेक्चर समझ में आ गया होगा। कोई भी सवाल जवाब क्वेश्चन डाउट कुछ भी हो कमेंट सेक्शन में लिखना, बताना मुझे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद, बाय बाय, टेक केयर।